फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ चने के दाल से बनने वाली बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सब्जी, जिसे आज हम शॉर्टकट फॉर्मूले से बनाएंगे, जिससे आपकी समय की भी बहुत बचत होगी और ये झटपट बनकर रेडी भी हो जाएगी। टेस्टी तो इतनी कि एक बार बना लेंगे तो बार बार खाने का मन करेगा। तो देखिए, एक कप चने की दाल को हमने रात में ही पानी में भिगो लिया था। लगभग आप इसे छः से सात घंटे तो ज़रूर भिगोइए। उसके बाद इसे साफ करके दो तीन पानी धो लीजिए और इस तरह से हमने बोल में ले लिया है। एक प्लेट में हमने चार कली लहसुन, दो हरी मिर्च को तोड़कर और थोड़े से अदरक के टुकड़े हमने ले लिए हैं। अब इन दोनों चीज़ों को थोड़ा थोड़ा करके एक एक मिक्सर ग्राइंडर जार में डालिए और इसकी हम एक दरदरी एक पेस्ट बनाएंगे। इसमें आप स्टार्टिंग में पानी का इस्तेमाल नहीं कीजिए, क्योंकि इस पेस्ट को हमें बहुत ही पतला नहीं बनाना है, गीला नहीं बनाना है, थोड़ा सा हार्ड ही होना चाहिए। तो चलिए सारी चीज़ों को हम इसमें डाल देते हैं और इसमें वन टीस्पून छोटी चम्मच से एक चम्मच नमक भी डालेंगे और इसे ग्राइंड कर लेते हैं। पहले मैं बिना पानी का ही ग्राइंड करूंगी इसे। तो देखिए, ये थोड़े से अभी कड़े हैं, इसमें जब ज़रूरत महसूस होगी तो एक दो चम्मच हम पानी डालेंगे। फिर से इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो लीजिए, अब हमारी ये पेस्ट तैयार हो चुकी है। इतनी गाढ़ी आपकी होनी चाहिए। तो इसे चलिए अब हम दूसरे बोल में निकाल लेते हैं। तो इसे बहुत पतला नहीं करना है और बहुत गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, ये एकदम परफेक्ट है। तो देखिए कितनी अच्छी बनी है। इस तरह की ही आपकी ये चने की दाल आपको पीसनी है। तो चलिए अब दूसरी तरफ हम फ्लेम पर रखेंगे अपनी कढ़ाई को, बनाना स्टार्ट करते हैं हम अपनी सब्जी। और कढ़ाई को फ्लेम पे रखने के बाद इसमें डालेंगे तीन चम्मच सरसों की तेल। फ्रेंड्स, अगर इस सब्जी को आप सरसों के तेल में बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनेगी, लेकिन वैसे जो ऑयल आप अपने घर में यूज़ करते हैं वो कर सकते हैं। एक चम्मच खड़ा जीरा, दो लौंग, एक दालचीनी की स्टिक, एक हरी इलायची, एक तेज़पत्ता, थोड़ी सी जावित्री। और अब इन सारे खड़े मसालों को पहले हम जल जाने देंगे और इसके बाद हम डालेंगे दो प्याज को हमने बारीक इस तरह से ग्राइंडर में क्रश कर लिया है, या तो आप बहुत ही बारीक चॉप कर लीजिए। एक बड़ी चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और इसमें डालेंगे दो बड़ी टमाटर को हम इस तरह से ग्राइंड करके। सारी चीज़ों को ग्राइंड करके लेने से पेस्ट हमारा बहुत ही अच्छा बनता है। एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और अब इसमें डालेंगे एक बड़ी चम्मच धनिया पाउडर, एक बड़ी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप तीखा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या अधिक रख सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। आप ध्यान रखिएगा कि आपके बेसन की बड़ी में भी पहले हमने नमक डाल चुके हैं। तो फिर अब नमक डालने के बाद एक चम्मच हम डालेंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर आता है, तीखा नहीं होता है। सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे।
इसके ऊपर हमने एक रखा है दूध ढकने वाली जाली। अगर आपके पास कोई भी जाली वाली बर्तन हो, प्लेट हो, तो आप उसे रख लीजिए इसके ऊपर। और अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड कर देंगे और इसे हमने पहले से ही ऑयल लगा कर रखा था। अब जो ये हमने besan को ग्राइंड करके, मीन्स चने की दाल को ग्राइंड करके रखा है, इसमें से थोड़ा थोड़ा हम besan इस तरह से लेंगे और इसे बड़ी के रूप में इस तरह से छोटे छोटे गोले में बना लेंगे और सारे बड़ियों को इसके ऊपर इस तरह से हम लगा देंगे, अरेंज कर देंगे। और अब फ्लेम को हम ऑन कर देंगे और इसे हम ढक देंगे और ढककर इसे कम से कम पाँच से छः मिनट तक लो फ्लेम पर हम पकने देंगे। तो इसे चलिए अब हम ढक देते हैं और ढककर इसे पाँच से छः मिनट तक पकने दीजिए, ताकि इसमें नीचे मसाले भी पकते रहें, ऊपर आपकी बड़ी भी पकती रहेगी। अब आइए देखिए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। आइए देखते हैं, तो लगभग आधे फिफ्टी परसेंट तो हमारे बड़ी इसमें पक जाते हैं। आइए अब हम इसे बाहर निकालेंगे और अपने मसाले को चेक करेंगे। तो देखिए हमारा मसाला भी अच्छी तरह से पक चुका है, साइड साइड से ऑयल भी सेपरेट हो गए हैं। इसका मतलब कि हमारे मसाले पक चुके हैं। इसे हम अच्छी तरह से चला लेंगे और अब इसमें हम ऐड करेंगे एक बड़ी चम्मच थोड़ी सी और हम इसमें दही। आप इसमें बहुत खट्टी दही नहीं, फ्रेश रखिएगा दही। बस इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे दही को। इस रेसिपी में अगर आप दही का इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही आपकी ग्रेवी अच्छी बनेगी। और एक चम्मच इसमें गरम मसाला डालेंगे और इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। इस समय भी फ्लेम आपका लो ही होना चाहिए। फिर से हम अपनी जाली स्टैंड को इसमें रखेंगे बड़ियों को और इसे फिर से ढककर हम कम से कम चार से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर फिर से पका लेंगे। फ्रेंड्स, इस तरह से शॉर्टकट फॉर्मूले से अगर आप बनाएंगे इस सब्जी को तो बहुत ही सम आपको कम समय भी लगेगा और झटपट बन जाएगा। आइए अब फिर से हम देखते हैं, इसमें हमारे दही भी पक चुके हैं, गरम मसाले भी पक चुके हैं। और अब आइए इसमें हम अपनी ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। तो हमने लिया है गरम पानी, एक ग्लास बड़ी ग्लास से हमने गरम पानी लिया है। तो इसकी ग्रेवी जो होती है ना, बहुत गाढ़ी नहीं होती है, थोड़ी सी पतली ही होती है। तो इसमें चलिए अब हम अपने पानी को ऐड कर देते हैं, क्योंकि जब हम इसमें अपनी बड़ियों को डालेंगे तो वो थोड़ा सा पानी को सोख लेते हैं, इसलिए बहुत गाढ़ी भी नहीं रखेंगे, बहुत पतली भी नहीं, लेकिन थोड़ी सी पतली रखेंगे। अब इसमें पानी डालने के बाद आप इस तरह से मिक्स कीजिए। और फ्रेंड्स, हमेशा आप प्रयास कीजिए कि ग्रेवी के लिए गर्म पानी ही डालें, इससे ग्रेवी का कलर बहुत ही अच्छा बना रहता है, कम समय में बन भी जाते हैं। तो चलिए फिर से बड़ियों को इस पर ढक देंगे और रखने के बाद दो तीन मिनट तक ढक देंगे, ताकि इसमें हमारे जब पानी अच्छी तरह से बॉयल होने लगे तब तक हमारी बड़ी भी पक जाएगी। आइए अब देखिए हमारी बड़ी कंप्लीट इसमें अच्छी तरह से पक चुकी है। बस अब ग्रेवी में हम सारी अपनी बड़ियों को एक एक करके इस ढंग से डाल देंगे। और अब तक तो हमारी पूरी बड़ी ये देखिए हार्ड भी हो चुकी है, मैं दिखा रही हूँ। बहुत ही अच्छी तरह से ये पक जाते हैं। आप बहुत बड़ी बड़ी बड़ियों नहीं बनाइएगा, छोटी छोटी बनाइएगा। सारी बड़ियों को इसमें डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए।
besan की बहुत सारी सब्जी की रेसिपी मैं अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ फ्रेंड्स, मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप एक बार ज़रूर विजिट कीजिए और सारी रेसिपीज़ को ज़रूर वॉच कीजिए। अब इसे हम फिर से ढक देंगे और दो से तीन मिनट तक इसमें पकने देंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर, ताकि सारी बड़ी भी जो है ग्रेवी को सोक कर ले। तो देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सब्जी बनकर रेडी हो चुकी है। लग रही है ना ये राजस्थान की gatte ki sabji की तरह? जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप इसे बनाकर एक बार खा लेंगे तो बार बार बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि आपकी ये सब्जी कैसी बनी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करिएगा फ्रेंड, तभी आपको हम जो भी वीडियो लेटेस्ट अपलोड करेंगे आपके नोटिफिकेशन पर पहुंचेगी और आप उसे देख सकते हैं और वॉच कर सकते हैं और बना सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो इसी।